कैसे प्रगटे बांकेबिहारी लाल। कल है मार्गशीर्ष मास की बिहार पंचमी, जिस दिन की हमारे बांके बिहारी जी जो हैं उनका प्राकट्य दिवस है। बांके बिहारी जी का जन्मदिन नहीं मनाया जाता। आपको ये जो इन्फॉर्मेशन हो रही है कि बांके बिहारी जी का जन्मदिन है, जन्मदिन उनका था ही नहीं, वो सिर्फ प्रकट हुए थे निधिवन राज से। और आपको पता है वो कैसे प्रकट हुए थे? वो निकुंज की लीला, मतलब कि निकुंज में जो लीलाएं होती हैं, हमारे ठाकुर जी जो हैं उस लीला से प्रकट हुए थे। मतलब गोलोक की लीला। निकुंज जो है वो गोलोक है, गोलोक को ही निकुंज कहा जाता है। एक बार जब ललिता सखी जी तो थी, जिनकी ठाकुर जी के वस्त्र श्रृंगार की सेवा थी, वो निकुंज की लीला है। ये जो मैं आपको श्रवण करा रही हूँ ये आपने बिल्कुल नहीं सुनी होगी, तो आप इसकी तरफ बहुत ध्यान से और आप ये सोचिए कि हम निकुंज में ही बैठे हैं और ये निकुंज की लीला है जो मैं आपको श्रवण करा रही हूँ। वो रोज़ उनके वस्त्रों का निर्माण करती थी और ठाकुर जी को वस्त्र निर्माण करके रोज़ पहनाती थी, रोज़ नए वस्त्र उनके लिए बनाती थी और उनको पहनाती थी। जब वो नए रोज़ उनको वस्त्र बना बना कर पहनाती थी, तो एक रोज़ जो वो अपने वस्त्र, उनके वस्त्रों का निर्माण कर रही थी, तो वहाँ पर भगवान की प्रेरणा अनुसार श्री नारद जी आए और वो ललिता जी के पास गए और उनको लेकर बोले कि हे ललिता जी, आप राधा रानी की अष्ट सखियों में प्रमुख सखी जो हैं वो ललिता जी थी। तो नारद जी जब ललिता जी के पास गए और जाकर बोले कि हे ललिता जी, आप जो है ठाकुर जी के लिए रोज़ रोज़ नए वस्त्रों का निर्माण करती हैं, पर आप जो है ये वस्त्र जो हैं उनको बिना नाप के बनाकर पहनाती हैं, तो आपको पता है कि उनका कोई नाप है क्या? तो ललिता जी ने कहा नहीं, मैंने तो कभी ऐसा सोचा ही नहीं कि उनका कोई नाप भी होगा, तो आप फिर उनके वस्त्र कैसे पहनाती हैं? तो उन्होंने कहा कि जो मेरे मन में आता है मैं बना देती हूँ और ठाकुर जी उसको ग्रहण कर लेते हैं। तो ललिता जी ने कहा कि मुझे ऐसा आभास होता है तो मैं वैसे ही बनाकर उनको पहना देती हूँ। तो नारद जी बोले कि ये गलत बात है, आप पहले से ही ठाकुर जी का सही माप लो। मतलब उन्होंने ये कहा ललिता जी को कि आप जो है ये आभास करके जो पहना देती हो ये गलत बात है, तो आप पहले ठाकुर जी का नाप लें, क्योंकि उनको जो है मतलब कोई समस्या आती होगी, जैसे कि टाइट है कभी वस्त्र या कभी ढीला है, तो आप ऐसे वस्त्र बनाने से पहले ठाकुर जी का सही माप लें और फिर श्रृंगार निर्माण करें। क्योंकि जो आप हैं वो ठाकुर जी हैं, वो आपको कुछ नहीं कह पाते हैं, आप जैसा बनाती हैं वो वैसा ही पहन लेते हैं। मतलब कि ठाकुर जी के लिए आपका जैसा भाव होगा, चाहे आपके मन में जो भी आ रहा होगा, वो जो भी कुछ है वो वैसे ही धारण कर लेते हैं। तो आप ये सोचिए कभी उनका वस्त्र वो ढीला होता होगा या कभी टाइट होता होगा तो वो आपसे कहते ही नहीं, वो तो बहुत दयालु हैं और वो कुछ कहेंगे भी नहीं आपसे, वो तो दयालु हैं और कृपा सिंधु हैं, आप जो बनाती हैं वो उसे पहन लेते हैं। ये बात ललिता जी को भी सही लगी। ललिता जी ने सोचा कि हाँ ये बात तो सही है भाई कि ठाकुर जी तो कुछ भी नहीं कहते मुझे, मैं जैसे बनाती हूँ वैसे ही वो पहन लेते हैं।
तो ये सोचकर ललिता जी के मन में आया कि श्याम सुंदर को तकलीफ़ होती होगी। तो यह सोचकर उन्होंने श्याम सुंदर को जो था अपने कक्ष में बुलाया और उनका नाप लेने लगी। मतलब जो ललिता सखी थी, उन्होंने ठाकुर जी को अपने कक्ष में बुलाया और उनका नाप लेने लगी। इधर नारद जी पहुँच गए श्री राधा रानी के पास और कहने लगे, प्यारी जू, ललिता जी ने श्याम सुंदर को आपसे जो है अपने कक्ष में बुलायो है और ना जाने काहे को बुलायो है। तो उन्होंने कहा अच्छा क्यों बुलाया है? तो उन्होंने कहा कि आप ही जाकर पता कर लो। तो ये सुनकर श्री जी ललिता जी के कक्ष में गई और उस समय ललिता जी जो थी वो ठाकुर जी वहाँ जाकर देखा कि ललिता जी जो थी दोनों हाथों से ठाकुर जी को पकड़कर उनके वक्षस्थल का नाप ले रही थी।
और उन्होंने
जब श्री जी ने देखा और उन्होंने कहा कि हे ललिते, ये तो सेवा में त्रुटि हो और उन्होंने ललिता जी को कहा कि आप तो श्याम सुंदर की सेवा के लिए हो, ना कि उनके सामीप्य के लिए।
तो हो गई।
और श्री जी ने श्राप दे दिया कि सेवा में त्रुटि आ चुकी है, आप सेवा से वंचित हो जाएँ। और जब यह बात सुनकर जो ललिता सखी थी उनको जब श्राप दिया तो श्री जी अपने कक्ष में चली गई। उसके बाद जब श्री जी को पता, सारी बात पता चली, श्याम सुंदर ने जब उन्हें सारी बात बताई तो श्री जी को ने जान गई कि ये सब तो ठाकुर जी की ही लीला है और मैंने ये गलत श्राप दे दिया। नारद जी के साथ मिलकर श्याम सुंदर ने ही ये लीला रची थी। श्री जी ने सोचा कि गलत श्राप दे दिया है। फिर ठाकुर जी बोले कि यह मेरी ही प्रेरणा थी कि जो मृत्यु लोक के वासी हैं वो रास का अर्थ समझ सके कि रास क्या है। तो आइए अब हम हरिदास जी का जन्म का श्रवण करते हैं। अलीगढ़ के पास हरदासपुर था नाम का एक गाँव है जहाँ श्री हरदास जी का जन्म हुआ।
और बचपन से उनका मुख्य उद्देश्य कि मुझे रास की स्थापना करनी है। वो अलीगढ़ से पच्चीस वर्ष के घर
आशुधीर जी की आयु में वृंदावन आए। वृंदावन में यमुना किनारे निधिवन में अपनी कुटिया बनाई। साधना प्रारंभ हुई। वहाँ वे लताओं में चले जाते थे और वहाँ जाकर किसी से बात करते थे। और जब वो जाते थे वहाँ घंटों घंटों लताओं में जाकर जब किसी से बात करते थे तो उनके जो शिष्य थे विट्ठल विपुल देव जी, उन्होंने सोचा कि ये रोज़ इस लता पता में चले जाते हैं और वहाँ जाकर ये किससे बात करते हैं। तो जब सारे जो उनके शिष्य थे वो सब ये बात सोच सोच कर हैरान हो जाते थे कि ये रोज़ लताओं में जाते हैं और वहाँ जाकर किससे बातें करते हैं। जब विट्ठल विपुल देव जी के मन में आया कि लताओं में ज़रूर किसी से बात करते हैं और वहाँ पर आखिर क्या है, मुझे इन लताओं के अंदर जाकर देखना है। तो जब वो उन लताओं के सब शिष्यों ने विट्ठल विपुल देव जी से कहा कि हमारी तो हिम्मत नहीं है गुरुदेव से पूछने, आप ही उनसे ये प्रश्न पूछें।
तो
तो विट्ठल विपुल देव जी के ने जाकर गुरुदेव से पूछा कि गुरुजी आप जो है इन लता कुंजों में जाकर किससे बातें करते हैं और आप वहाँ पर इतनी इतनी देर जो है किसको प्रणाम करते हैं, बार बार आप इन लताओं को प्रणाम क्यों करते हैं। तो हरदास जी महाराज ने कहा कि विट्ठल आओ, मैं तुम्हें दर्शन कराता हूँ कि मैं किससे बातें करता हूँ। तो जब विट्ठल विपुल देव जी को उन्होंने कहा कि जाओ जाकर खुद देख लो कि मैं किससे बातें करता हूँ, जैसे ही विट्ठल विपुल देव जी जो थे वो उन लता कुंजों के सघन कुंजों के अंदर गए तो उन्होंने देखा कि प्रिया प्रीतम जो है वहाँ पर नित्य विहार लीला कर रहे हैं और जो ठाकुर जी हैं हमारे वो हमारी श्री जी की वेणी गूथन कर रहे हैं।
तो देखकर विट्ठल विपुल देव जी हैरान रह गए कि ठाकुर जी की जो साक्षात लीला है उसमें मुझे प्रवेश मिल गया है। और वहीं से जब ठाकुर जी ने अपनी जो प्रतिकृति थी, जो कि श्री बांकेबिहारी लाल जी की मूर्ति है, उसी के स्वरूप में ठाकुर जी वहाँ प्रकट हो गए। पर राधा और कृष्ण जो हैं वो अलग अलग स्वरूप में जब प्रकट हुए तो श्री हर श्री हरदास जी ने कहा कि प्रभु, मैं तो एक संत हूँ, मेरे पास तो सिर्फ एक लंगोटी के अलावा कुछ भी नहीं है, और आ, जो आप हो मैं आपको तो चलो कोई भी वस्त्र पहना दूंगा, पर जो श्री जी हैं मैं उनकी सेवा कैसे करूँगा।
तो
तो ठाकुर जी ने कहा कि जो श्री जी हैं आपको मेरी इस मूर्ति से बारह मुद्रा मुद्राएं रोज प्राप्त होंगी, जिनसे कि आप हमारी और श्री राधा रानी ने कहा कि मैं ठाकुर जी के ही रूप में समाहित हो जाऊंगी और यहाँ पर मेरी गद्दी सेवा होगी, तो इसलिए आपको कोई ज़्यादा उपक्रम भी नहीं करना पड़ेगा और मैं जो हूँ ठाकुर जी के साथ ही समक्ष जो है उनके गद्दी सेवा में विराजमान रहूँगी।
से।
तो इस तरह से हमारे बांकेबिहारी लाल जी जो हैं वो प्रकट हुए, जो कि हरिदास जी ने और उनके जो शिष्य थे विट्ठल विपुल देव जी ने उन्हें वहाँ पर प्रकट किया। तो जब आप अब ये हरिदास जी जो थे इनका जन्म 1535 के करीब का है और हरिदास जी के पिता जो हैं आशुधीर जी महाराज पाकिस्तान मुल्तान के रहने वाले थे और वहाँ से एक बार वो जब ब्रज चौरासी कोस के लिए निकले तो वो यहीं पर आकर रह गए। उन्हें कृष्ण की भक्ति में इतना आनंद आया कि वो यहीं पर आकर रह गए और यहीं पर बस गए। निधिवन में जो अब जब जाएंगे तो उनके पिता आशुधीर जी महाराज की समाधि भी है, जो कि हरदास जी के पिता हैं, और हरदास जी की भी वहाँ समाधि है। रास रास का प्रमुख ठाकुर श्री बांकेबिहारी लाल हैं। बांकेबिहारी जी का मुख्य नाम कुंज बिहारी है। ये आप सब ध्यान से सुने कि बांकेबिहारी जी का मुख्य नाम जो है वो कुंज बिहारी है, ना कि बांके बिहारी। कुंज का मतलब होता है लता पता कुंज, यानी कि सघन कुंज, जहाँ पर कि सूर्य और चंद्र की किरणें भी नहीं पहुँच पाती, उसे कहते हैं कुंज। तो जब ठाकुर जी कुंज में से प्रकट हुए तो उनका नाम क्या था? कुंज बिहारी। और वो कुंजों में भ्रमण करने वाले हैं, कुंजों में विहार करने वाले हैं, तो इसलिए उनका नाम था कुंज बिहारी। और ये तीन जगह से टेढ़े हैं, आप जब भी इन्हें देखेंगे तीन जगह से आपको टेढ़े दिखाई देंगे। सबसे पहली जगह है वंशी से, ये वंशी आप देखेंगे तो इनकी गर्दन के पास से थोड़ी टेढ़ी होगी और इनकी गर्दन एक तरफ झुकी हुई है और कमर जो है वो भी थोड़ी झुकी हुई है, तो मतलब ये तीन जगह से टेढ़े हैं, इस वजह से इनका नाम बांकेबिहारी रखा गया। मतलब है कि टेढ़े बांकेबिहारी जी का मूल नाम कुंज बिहारी है। तो ये है हमारे बांकेबिहारी जी के प्राकट्य की कथा कि बांकेबिहारी जी कैसे प्रकट हुए। और जो हमारे हरदास जी महाराज हैं वो श्री ललिता सखी का अवतार हैं, जो कि राधा रानी की प्रमुख सखी हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद है लाइक करें, शेयर करें।